नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने YouTube channel BHU वाले the Historica पर। साथियों, आप लोग बार बार पूछ रहे हैं कि बीएड के लिए हम किस यूनिवर्सिटी को चूज करें, कहाँ पे हम एडमिशन लें। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बताने वाले हैं कि आप CUET PG B.Ed में आप किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटी सबसे बेस्ट है बीएड करने के लिए। तो चलिए, आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे कि जो सबसे पहला यूनिवर्सिटी है वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, यानी कि बीएचयू है। बीएड के लिए सबसे बेस्ट जो विश्वविद्यालय है वो कौन सा है, बीएचयू है। देख रहे हैं यहाँ पे बीएचयू है। अब दूसरे नंबर का जो है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, यानी कि जो हैदराबाद तेलंगाना में है, ये भी आपको बीएड करने के लिए काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, आप यहाँ से भी बीएड कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला है Indira Gandhi national tribal university Madhya Pradesh, यानी कि Indira Gandhi national tribal university जो है वहाँ से भी आप बीएड कर सकते हैं, वो भी बीएड के लिए एक बहुत ही अच्छा विश्वविद्यालय है। इसके बाद अगला है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है वहाँ से भी आप बीएड कर सकते हैं। अगला जो है के आर मंगलम यूनिवर्सिटी गुड़गांव हरियाणा, यहाँ से भी बीएड कर सकते हैं आप। इसमें कुछ प्राइवेट और कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी शामिल हैं, तो आप लिस्ट में से देख लेना कि निम्न में से कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी जो है CUET PG B.Ed के लिस्ट में है, तो आप उसमें से चूज कर सकते हो, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको बेस्ट बीएड के लिए 25 से 30 यूनिवर्सिटी का नाम बताने वाले हैं। इसके बाद अगला जो है तेजपुर यूनिवर्सिटी, यानी कि जो तेजपुर यूनिवर्सिटी आसाम है वो भी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है बीएड के लिए। फिर गुरु घासीदास विश्वविद्यालय, यानी कि बिलासपुर छत्तीसगढ़, बी बीएड के लिए सबसे अच्छी यूनिवर्सिटी है गुरु घासीदास। इसके बाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड, ये भी बीएड के लिए एक अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगला है गलगोटियाज यूनिवर्सिटी, यानी कि जीयू जो है ग्रेटर नोएडा में, ये भी बीएड के लिए काफ़ी अच्छी है। कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटियां हैं इसमें शामिल जो कि काफ़ी अच्छे से बीएड कराती हैं। संस्कृति यूनिवर्सिटी मथुरा उत्तर प्रदेश बीएड के लिए है। English and foreign language university जो है हैदराबाद में, वहाँ से भी बीएड हो सकता है, S C U T P G में भी शामिल है। इसके बाद Shri Lal Bahadur Shastri national Sanskrit university new Delhi, यानी कि जो संस्कृत से जिन्होंने भी बीएड के लिए फॉर्म अप्लाई किया था वो लोग यहाँ से कर सकते हैं। इसका और भी कैंपस है, भोपाल में है, जम्मू कश्मीर में है, लखनऊ में है, तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। अगला जो है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी ईटानगर अरुणाचल प्रदेश, बीएड के लिए काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। अगला है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हरियाणा, ये भी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है जो कि CUET PG में शामिल है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर, ये भी CUET PG में शामिल है, यहाँ से भी आप बीएड कर सकते हैं।
अगला है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कर्नाटका, यहाँ से भी बीएड कर सकते हैं। इसने अपने काउंसलिंग पोर्टल को ओपन होने की भी सूचना दे दी है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कर्नाटका ने। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा महाराष्ट्र, यानी कि यहाँ से भी आप बीएड कर सकते हैं। ये भी बीएड के लिए काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है। मिजोरम यूनिवर्सिटी जो है वो भी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है बीएड के लिए। Central university of Odisha BEd के लिए काफ़ी अच्छी है। त्रिपुरा यूनिवर्सिटी, ये सारे जो विश्वविद्यालय हैं आप यहाँ से बीएड कर सकते हैं, जो कि CUET PG में सब शामिल हैं, कुछ प्राइवेट भी हैं। तो जो जो CUET PG में शामिल है आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एक बार लिस्ट आप चेक कर लीजिएगा। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी जो है बीएड के लिए, हेमवती नंदन बहुगुणा बीएड के लिए काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है उत्तराखंड में। फिर Arunachal university of studies Arunachal Pradesh में है, ये भी बीएड के लिए काफ़ी अच्छी है। तो ये सब जो कुछ प्रमुख बीएड के लिए जो यूनिवर्सिटियाँ थी मैंने आपको उसका नाम बता दिया है। जैसे ही करेक्शन विंडो ओपन होता है और आप बीएड करना चाहते हो और इसमें से आपके अगर मार्क्स कम आए हैं तो फिर आप निम्न में से किसी की न किसी यूनिवर्सिटी को ऐड कर सकते हैं जो जो कि बीएड के लिए काफ़ी अच्छी हैं। देख सकते हैं आप लोग, एक बार फिर से मैंने बता दिया है, तो आप लोग वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं अगर देखना होगा तो, इसके बारे में पता करना होगा तो। लगभग मैंने 25 से 26 यूनिवर्सिटी के नाम बताए हैं आप लोगों को। तो अगर हमारी ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि काउंसलिंग से संबंधित आपको कोई भी जानकारी हो तो मैं सबसे पहले आप लोगों को दे सकूं। धन्यवाद।